तो दोस्तों आज हम बात करेंगे किस तरीके से आप ये स्नेक प्लांट को उनकी पत्तियों से ग्रो कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसको आप दो तरीके से ग्रो कर सकते हैं। पहला तो आप इसको पानी में ग्रो कर सकते हैं और दूसरा आप इसको डायरेक्टली मिट्टी में भी लगाकर ग्रो कर सकते हैं। दोनों ही मेथड से ये बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। अगर आप इसको पानी से ग्रो करते हैं तो उसमें एक प्रॉब्लम होती है कि आपको हर 10-12 दिन पे बार बार उसका पानी चेंज करना पड़ता है, लेकिन अगर आप इसको सॉइल में ग्रो करते हैं तो आपको ये काम भी नहीं करना पड़ता है। सबसे पहली बात कि ये बहुत ईजी to grow है, लो मेंटेनेंस है, बिल्कुल मेंटेनेंस नहीं मांगते हैं। indoor plant है, यानी कि आप अगर ऐसे प्लेस पर रहते हैं जहाँ पर डायरेक्ट सनलाइट नहीं आती, सनलाइट का रिफ्लेक्शन आता है, तो वहाँ पर भी आप इनको बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। और उन सब पे भी सबसे अच्छी बात यह है कि ये बहुत ही अच्छे एयर प्यूरीफायर है, यानी कि अगर आप इसको अपने हॉल में, अपने रूम में, ड्राइंग रूम में, स्टडी रूम में, कहीं पर भी आप इनको रख सकते हैं। तो चलिए आज हम जानते हैं कि कैसे हम इनको ग्रो करें। तो इसके लिए दोस्तों मैंने एक ये लिया है छोटा सा चार इंच का प्लास्टिक का पॉट, क्योंकि यहाँ पर मेरे पास सिर्फ दो लीफ है और इसके लिए इस पॉट की साइज सफिशिएंट है, हम बहुत बड़ा पॉट नहीं लेंगे। और अगर आप इसको ग्रो करना चाहते हैं तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि विंटर सीजन में ट्राई ना करें, क्योंकि जो अगर आप मानसून सीजन में इसको ट्राई करते हैं या समर सीजन में ट्राई करते हैं, जो इसका रिजल्ट एक से डेढ़ महीने में आएगा, विंटर सीजन में ये तीन से चार महीने ले लेगा वही सेम रिजल्ट देने के लिए, क्योंकि उस टाइम पे इसकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा स्लो हो जाती है। जर्मिनेशन प्रोसेस विंटर सीजन होने की वजह से थोड़ा सा let start होता है, इस वजह से आप इसको समर सीजन में ग्रो करें। जैसे कि आज अप्रैल का महीना चल रहा है, आज है छः अप्रैल और हम इसकी कटिंग को लगाएंगे। और अभी जो मेरे वेदर का टेम्परेचर है ये 30-32 डिग्री तक जा रहा है मैक्सिमम टेम्परेचर, और एवरेज जो टेम्परेचर की रेंज है वो 20 से 30 डिग्री के बीच में है। तो ये परफेक्ट टाइम है जिस टाइम पे हम इसकी कटिंग को लगा सकते हैं। तो चलिए अभी हम इसमें ले लेते हैं कुछ सॉइल। इसमें दोस्तों मैंने ले लिया है सेवेंटी परसेंट कोकोपीट और उसमें मैंने ऐड किया है तीस परसेंट वर्मी कंपोस्ट, और इसमें ही हम अपने इस स्नेक प्लांट की लीफ को डायरेक्टली लगा देंगे। अगर आप चाहें तो इनको कट कर लें और इससे आपको दो प्लांट की जगह पे आपके चार प्लांट तैयार हो जाएंगे। और अगर आप चाहें तो इन लीफ को डायरेक्टली भी लगा सकते हैं। तो हम यहाँ पर दोनों तरीके से ट्राई करेंगे। तो अभी ये दोस्तों हमारा प्रोसेस हो गया है कंप्लीट, और अभी हम इसमें देंगे थोड़ा सा पानी। और अपनी इन कटिंग को रख देंगे पार्शियली शेडेड एरिया में।
तो ये है फाइनल अपडेट 122 दिन के बाद का। और अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे स्नेक प्लांट बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रो कर रहे हैं और बहुत ही ढेर सारी लीफ भी आ गई है। यहाँ पर आप एक इंपॉर्टेंट चीज नोटिस करेंगे कि अगर आप स्नेक प्लांट उसकी लीफ से ग्रो करते हैं तो जो आपने स्टार्टिंग में स्नेक प्लांट देखा था उसकी लीफ में एक पैटर्न था, साइड में येलो लाइन होती है, लेकिन जब आप लीफ से ग्रो करते हो तो आपको इस तरीके की प्लेन लीफ मिलती है। इसके पीछे का क्या रीज़न है ये मुझे नहीं पता, अगर आपको पता है तो प्लीज़ कमेंट में बताइए। लेकिन इस मेथड से आप स्नेक प्लांट ग्रो कर सकते हैं। ये एक बहुत ही अच्छा इंडोर एयर प्यूरिफाइंग प्लांट है। तो इस तरीके से आप भी अपने घर में ग्रो कर सकते हैं स्नेक प्लांट को उसकी लीफ से। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। तो हम जो भी पहली बार मेरा ये पेज देख रहा है तो प्लीज़ इसको फॉलो करें। तो फिर मिलूंगा आपको नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।